अपने मिशन को सक्सेसफुल बनाने के लिए हमें चाहिए स्ट्रैटेजी।
अगर हम olympiad देते हैं तो वहां पे किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं?
यानी आपने कॉन्सेप्ट को बिल्कुल जड़ से पकड़ना है। इतनी हायर क्लासेस में आप जाते हैं न्यूमेरिकल की परसेंटेज बढ़ती जाती है।
अब भाई olympiad है तो एनसीईआरटी की किताब से तो क्वेश्चन देंगे नहीं।
कैसे स्मार्टली सोचना है ये हमें मैथ्स सिखाता है।
जो लेवल टू का olympiad होगा उसमें ऐसे प्रीवियस क्लास वाला कोई सीन नहीं है।
बिना अचीवर सेक्शन को क्रैक किए कोई गोल्ड मेडलिस्ट नहीं बन सकता।
Hi everyone, a very very warm welcome to PW. I am Samriddhi Sharma and आज है हमारा एक काफी स्पेशल सेशन, क्योंकि आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, that is our Olympiads. अब सबसे पहला क्वेश्चन ये कि ये olympiad होते क्या हैं, क्या मतलब है Olympiads का? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं बहुत ही सिंपल शब्दों में, olympiad एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है। अब आप सोच रहे होगे मैम बचपन से इतने सारे एग्जाम्स देते आ रहे हैं स्कूल में, क्या वो इनफ नहीं थे, तो अब हमें एक और एग्जाम के लिए अपीयर होना पड़ेगा? तो सबसे पहले ये जानते हैं कि olympiad क्या होते हैं, हमको क्यों इनको देना चाहिए। इतनी ही बात करेंगे नहीं, इससे और भी ज्यादा बात करेंगे Olympiads के बारे में। हम ये समझेंगे कि अगर हम olympiad देते हैं तो वहां पे किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, एंड अगर हमें olympiad के लिए प्रिपेयर करना है तो हमें कैसे प्रिपेयर करना चाहिए, यानी कि स्ट्रैटेजी के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो let us just start our discussion. तो वही question, back to the same question, what are Olympiads? तो अगर मुझे बताना है कि भाई olympiad क्या है, तो olympiad सिंपली बेसिकली कॉम्पिटिटिव या स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं जो अक्रॉस द वर्ल्ड बहुत सारी foundation, institutes, even government conduct करती है आप जैसे बच्चों के लिए। कौन से बच्चे बेटा? ये जो हमारे olympiad एग्जाम्स होते हैं ये स्टार्ट हो जाते हैं राइट फ्रॉम क्लास वन एंड ये होते हैं क्लास ट्वेल्थ तक। यस, तो आप किसी भी क्लास में हो आप olympiad एग्जाम्स में अपीयर हो सकते हो। बट क्योंकि यहाँ पे आज हम स्पेसिफिकली बात करेंगे क्लास नाइन टेन स्टूडेंट्स की, तो आज हमारा फोकस उस पर ज्यादा रहेगा। तो अब ये Olympiads की अगर हम बात करने ही लगे हैं तो अब एक और क्वेश्चन आता है दिमाग में कि भाई हमको क्यों देना चाहिए olympiad, इसमें मेरा क्या फायदा, राइट? तो सबसे पहले ये समझते हैं।
बेटा कोई भी olympiad में आप अपीयर हो रहे हो, डजेंट मैटर, चाहे वो एनएसओ हो चाहे वो एनटीएसई हो, कोई भी स्कॉलरशिप या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जब आप अपीयर होते हो तो उसके कुछ बेनिफिट्स हैं। वन बाय वन करके इन बेनिफिट्स को देखते हैं। तो सबसे पहले analytical and problem solving skills. देखिए बेटा, जो हमारे olympiad एग्जाम्स होते हैं इनमें डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस होते हैं, यानी कि इसका जो पैटर्न है वो हम नेक्स्ट पार्ट या फिर next section of this video में हम डिस्कस करने ही वाले हैं right after few minutes. But पहले अगर मैं बात करूं इस पॉइंट की, तो जैसा कि मैंने कहा जो हमारा पेपर होता है वो डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस में डिवाइडेड होता है। वहां पे कुछ हमारे मैट यानी कि मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चंस होते हैं, हमारे कुछ जो हमारा सब्जेक्ट है जैसे कि science, English, mathematics, social science, उसके क्वेश्चंस होते हैं। तो हमें बेटा कई तरीके के क्वेश्चंस वहां पे देखने को मिलते हैं, अलग-अलग कैटेगरी के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो जब हम उनको सॉल्व करते हैं तो हमारी analytical and problem solving skills improve होती हैं। अगर मैं इसको अपने स्कूल एग्जाम से कंपेयर करूं तो बेटा आप खुद ब खुद आप जानते हो कि जिस तरीके के एग्जाम्स में हम स्कूल में अपीयर होते हैं they are more of very much dependent on the concept which is given in book, right. तो वहां पे हम अभी एक कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं, थ्योरी पढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट को समझते हैं, कुछ न्यूमेरिकल्स या उसके बेस्ड हम क्वेश्चन कर लेते हैं। बट जब हम स्कॉलरशिप एग्जाम्स की बात करते हैं तो वहां पे ऑब्वियस सी बात है कंपटीशन थोड़ा हाई होता है एंड वहां पे हमारे जो क्वेश्चंस होते हैं वो हॉट्स क्वेश्चन होते हैं। हॉट्स क्वेश्चन मतलब हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स वाले क्वेश्चंस होते हैं। तो जब हम उनके लिए प्रिपेयर करते हैं तो यस थोड़ी मेहनत ज्यादा लगती है, बट यस उससे हमारा analytical and problem solving skills improve होती हैं। उसके अलावा ऑब्वियस सी बात है जब हम स्कॉलरशिप एग्जाम्स या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करेंगे तो ऑब्वियसली हमारी एकेडमिक परफॉर्मेंस तो अच्छी होगी ही होगी एंड हमारी जो ओवरऑल कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है वो भी बढ़ेगी। एंड जब हम किसी भी इस तरीके के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अपीयर होते हैं तो ऑब्वियसली हमें अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस के बारे में भी तो पता चलता है कि हमारा कौन सा टॉपिक अच्छा है, कौन सा टॉपिक हमारा वीक है। तो हमें अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस पता चलती है, कौन से सब्जेक्ट में हमें इंप्रूव करने की जरूरत है, किसमें हमें मेहनत और करने की जरूरत है, कौन सा टॉपिक हमारा स्ट्रॉन्ग है, इस चीज को भी हम अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उसके अलावा प्रिपेयर फॉर अदर कॉम्पिटिशन्स। अब ये तो नहीं है ना कि तुम class 9th एंड 10th में आ गए हो, आगे भी तो जाना है। आगे जाके आपको नीट के लिए, जेई के लिए, सीयूईटी के लिए, आईएएस के लिए, नेट के लिए, सी टैट, ना जाने आपको भी अपनी लाइफ में कितने सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने हैं। तो why don't we start early? अभी से क्यों ना स्टार्ट करें हम? तो अभी से अगर हम कंपटीशन या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए स्टार्ट करना शुरू कर देंगे तो यस, इससे एक अच्छी हैबिट डेवलप होगी हमारे अंदर कि हमें अपनी स्कूल के एग्जाम के साथ साथ दूसरे एग्जाम्स की भी तैयारी करनी है, कैसे करनी है स्ट्रैटेजी, तो वो एक हैबिट बिल्डअप अभी से हम शुरू कर सकते हैं। Improves reasoning and logical ability. जैसा कि मैंने कहा बेटा, हमारा मैट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। मैट सब्जेक्ट क्या बेटा, ये हमारा पार्ट ऑफ लाइफ है, है ना। सोचना हमें हर टाइम पड़ता है, तो चीजों को सोचना है, कैसे स्मार्टली सोचना है, ये हमें मैट सिखाता है। एंड ये लगभग हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। स्कूल एग्जाम्स की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, यहाँ पे कॉम्पिटिटिव स्कॉलरशिप एग्जाम्स, इवन जो गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम्स होते हैं वहां पे ढेर सारे क्वेश्चंस मैथ से पूछे जाते हैं एंड ऑलमोस्ट हर olympiad एग्जाम में मैथ आता है। एडिशनल नॉलेज सोर्स ऑब्वियसली, अभी हम अपने स्कूल की किताबों से घिरे हुए हैं, हम उसके बियॉन्ड नहीं जाते, बट यस, जब हम किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हैं तो ऑब्वियसली हम नए बुक्स को हम प्रेफर करने, करते हैं, रेफर करते हैं। ऑब्वियसली उस किताब को जिसको हम स्कूल में पढ़ रहे हैं उससे बियॉन्ड जाते हैं तो हमें एक्स्ट्रा नॉलेज भी गेन होती है। Profile building, this is very very important. जब आपके प्रोफाइल में लिखा होगा कि आपने एक स्कॉलरशिप एग्जाम क्लियर किया हुआ है, आपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्लियर किया हुआ है, आप किसी इंटरव्यू में गए हो, तो उससे आपका प्रोफाइल स्ट्रांग होता है। तो this is a very very good and a plus point for you. अगर कोई इंटरव्यू में आप गए हो, एक, एक कैंडिडेट है, एक आप हो, अगर आपके पास olympiad का एक सर्टिफिकेट है कि आपने अच्छे मार्क्स olympiad क्लियर किया है, तो yes, that will be a plus point. Last but not the least and important for so many students, scholarship opportunities. तो बेटा गवर्नमेंट टाइम टू टाइम इस तरीके के स्कॉलरशिप एग्जाम्स जैसे कि एनटीएसई है या केवीपीवाई है, बहुत तरीके के, बहुत तरीके के एग्जाम्स हमारी गवर्नमेंट कंडक्ट करती है। एंड उसके अलावा जैसा कि मैंने कहा बहुत सारी फाउंडेशंस जैसे कि हमारी, अ, एसओएफ फाउंडेशन है, राइट, ये स्कॉलरशिप एग्जाम्स कंडक्ट करते हैं एंड इसमें बेटा आप जब अच्छा स्कोर करते हो तो आपको कुछ अमाउंट प्राइज मनी में या स्कॉलरशिप में मिलती है। तो that is a very great opportunity for those students जिनको स्कॉलरशिप चाहिए, तो फाइनेंशियल एड भी मिलती है। कितने सारे बेनिफिट्स हैं स्कॉलरशिप एग्जाम्स या फिर हमारे ओलंपियाड्स देने के। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन चल रहा होगा, मैम मेरे को science का olympiad देना है, मैं कौन सा olympiad दे सकता हूँ? देखिए बेटा, बहुत सारे ओलंपियाड्स होते हैं, डिपेंडिंग अपॉन के आप कौन सी कंट्री में हैं, डिपेंडिंग अपॉन आप अगर इंडिया में तो है कौन सी स्टेट में है।
कौन सी स्टेट में है, कौन सी सिटी में है, this varies a lot. But एक बहुत ही ज्यादा फेमस science olympiad की मैं बात करूं तो वो है हमारा NSO, that is national science olympiad. ये national science olympiad जो है बेटा, इसको कंडक्ट करता है हमारा SOF। अब ये जो SOF conduct करता है NSO को, इसके पैटर्न को समझते हैं, देखते हैं कि पेपर किस तरीके का आता है और मुझे इसमें क्या-क्या पढ़ना होगा।
तो हमने ये तो जान लिया कि olympiad देना क्यों जरूरी है, olympiad देने की क्या इंपॉर्टेंस है, क्या फायदे हैं। तो चलिए अब ये जानते हैं कि जिस olympiad को हम फोकस कर रहे हैं उसका एग्जाम पैटर्न कैसा आता है। तो चलिए national science olympiad के एग्जाम पैटर्न को डिस्कस करते हैं। तो देखो, आपका जो बेटा एग्जाम है वो तीन सेक्शंस में आता है। पहला आपका सेक्शन वन है लॉजिकल रीजनिंग। अब पेपर देना, olympiad देना है तो दिमाग तो लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो लॉजिकल रीजनिंग आपका सेक्शन वन है जिसमें टेन क्वेश्चंस आते हैं। वन वन मार्क का एक क्वेश्चन होता है, तो टोटल मार्क्स जो है सेक्शन वन के वो हो गए टेन, ठीक है। सेक्शन टू है आपका science जिसमें थर्टी फाइव क्वेश्चंस आते हैं। ऑब्वियसली जो हमारी सबसे ज्यादा वेटेज रहेगी, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस रहेगी, वो science की रहेगी। तो थर्टी फाइव क्वेश्चंस आएंगे आपके सेक्शन टू में, वन मार्क का ईच क्वेश्चन होगा एंड सेक्शन टू के मार्क्स हो गए थर्टी फाइव। ऑलराइट, अब अगर हम बात करें सेक्शन थ्री की, तो सेक्शन थ्री होता है हमारा अचीवर्स सेक्शन, यानी कि इस सेक्शन में हमारे हाई लेवल के क्वेश्चन आते हैं, जो हाई ऑर्डर थिंकिंग वाले क्वेश्चंस होते हैं ना। अब भाई olympiad है तो एनसीईआरटी की किताब से तो क्वेश्चन देंगे नहीं, थोड़े तो टिपिकल क्वेश्चंस होंगे ही, थोड़े तो हाई लेवल क्वेश्चंस होंगे जिनमें आपको out of the box thinking करनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो होगा बेटा आपका section three which is the achiever section, जिसमें आपके फाइव क्वेश्चंस आएंगे, हर क्वेश्चन तीन मार्क का होगा, तो टोटल जो सेक्शन थ्री के आपके मार्क्स हो गए वो है फिफ्टीन। तो अगर हम ओवरऑल पेपर देखें तो ओवरऑल पेपर में टोटल क्वेश्चंस तो हो गए फिफ्टी एंड टोटल मार्क्स कितने हो गए सिक्सटी मार्क्स का जो है हमारा पेपर हो गया। एंड ये एग्जाम पैटर्न है बच्चों फिफ्थ टू टेंथ की क्लास तक का, ठीक है। अब अगर हम हर सेक्शन को थोड़ा सा डिटेल में देखें, थोड़ा सा, ठीक है, तो आइए देखते हैं। अगर सेक्शन वन की बात करें जिसमें लॉजिकल रीजनिंग आ रहा है तो उसमें verbal and non verbal reasoning है, सिंपल सी बात है, ठीक है। सेक्शन टू की अगर हम बात करें and if you are targeting बेटा नाइन्थ का एनएसओ, ठीक है, तो नाइन्थ का सिलेबस क्या हो गया आपका, नाइन्थ लेवल का motion, force and laws of motion, gravitation, work and energy, sound, matter in our surroundings, is matter around us pure, atoms and molecules, structure of atom, cell, the fundamental unit of life, tissues, diversity in living organisms, why do we fall ill, natural resources, improvement in food resources. तो जो आपका सेक्शन 2 भी हमने पीछे देखा था ना, तो ये आपका नाइन्थ का वो हो गया, ठीक है। सेक्शन 3 की अगर हम बात करें जिसमें अचीवर सेक्शन में हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स के क्वेश्चन आने वाले थे, तो ऐसा नहीं है कि science के olympiad में मैथ्स के क्वेश्चन डाल देंगे, नहीं। जो हमारा सेक्शन 3 है उसमें बेटा क्वेश्चंस का जो सिलेबस है वो क्या है, हाई ऑर्डर थिंकिंग वाले जो क्वेश्चंस है उनका सिलेबस है एज पर सेक्शन 2, यानी कि इसी सिलेबस में से आपके वो हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स वाले हॉट्स के जो क्वेश्चंस हैं वो बनेंगे, कहीं इधर उधर नहीं जाना, ठीक है। तो इतना आपको समझ आ गया, this is if you are targeting 9th का एनएसओ। अगर हम बात करते हैं कि अगर आप 10th के एनएसओ को टारगेट कर रहे हैं तो सेक्शन 1 तो वही सेम रहेगा, एग्जाम पैटर्न तो सेम ही है फिफ्थ टू टेंथ हमारा। सेक्शन 1 में हमारा verbal and non verbal reasoning आ जाएगा। सेक्शन 2 की अगर हम बात करें तो देख लो 10th का science, chemical reactions and equations, acid bases salts, metals and non metal, carbon and its compounds, periodic classification of elements, life processes, control and coordination, reproduction in organisms, human eye and the colourful world, electricity, magnetic effects of electric current, sources of energy, our environment and its management, ठीक है, ओके। एंड वही सेम बात जो सेक्शन 3 हमारा अचीवर सेक्शन है उसमें क्या है, हाई ऑर्डर थिंकिंग के क्वेश्चंस होंगे, उनका सिलेबस क्या है, सिलेबस एज पर सेक्शन 2, ठीक है। तो ये है अगर आप 10th के एनएसओ को टारगेट कर रहे हैं। इसके बाद आपने जो है एनएसओ का बेटा पहला एग्जाम दिया and if you score good marks in it, ठीक है, then you become eligible for the level 2 examination, ठीक है। उसका सिलेबस देखते हैं। लेवल 2 एग्जामिनेशन की अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली बात है बेटा उसमें और ज्यादा वेटेज जो है और ज्यादा science को दी जाएगी। तो देखो science सेक्शन आपका 45 क्वेश्चंस, ठीक है, हर क्वेश्चन एक मार्क का होगा, तो टोटल मार्क्स हो गए 45। सेक्शन 2 वही आपका अचीवर सेक्शन जो थोड़े अच्छे out of the box thinking वाले क्वेश्चंस हैं, 5 क्वेश्चन आएँगे, 3 नंबर का हर एक क्वेश्चन, तो टोटल मार्क्स हो गए 15 एंड पहले जैसे ही टोटल क्वेश्चंस आपके हो गए 50 एंड टोटल मार्क्स जो हैं आपके 60 हो गए। तो ये था प्यारे बच्चों लेवल एंड लेवल 1 एंड लेवल 2 का एग्जाम पैटर्न। अब कुछ पॉइंट्स हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है और आपको जानना जरूरी है, ठीक है। पहला पॉइंट है questions of level 1 olympiad exam, जो आपका लेवल 1 का olympiad होगा Questions of level 1 Olympiad will be 60% from the current class syllabus and 40% from the previous class syllabus. तो इसका क्या मतलब है? जिस क्लास के आप एनएसओ को टारगेट कर रहे हैं, तो एग्जाम्पल भी दिया है, अगर आप क्लास सेवेंथ के एनएसओ को टारगेट कर रहे हो तो 60% क्वेश्चंस तो आपके क्लास सेवन से ही आएंगे, करंट सिलेबस से ही आएंगे, एंड 40% आपके previous class that is class six के क्वेश्चंस आएंगे। तो अगर आप नाइन्थ के एनएसओ को टारगेट कर रहे हैं तो 60% तो नाइन्थ के सिलेबस से आएंगे एंड 40% आपकी previous class that is class eighth के सिलेबस से आएंगे और वो आपने पढ़ ली है। और अगर आप 10th के एनएसओ को टारगेट कर रहे हो तो 60% क्वेश्चंस 10th के सिलेबस से आएंगे एंड 40% आपकी previous class that is class ninth से आएंगे। ठीक है, डन है। Okay, second point, questions of level 2 olympiad exam will be from the current class syllabus only. जो लेवल 2 का olympiad होगा उसमें ऐसे प्रीवियस क्लास वाला कोई सीन नहीं है। Questions of level 2 Olympiad exam will be from the current class syllabus. जिस क्लास में आप हो उसी क्लास के सिलेबस में से क्वेश्चंस आएंगे लेवल 2 olympiad में। ठीक है, and then third point, questions in the achiever section will be from current class syllabus only. जो आपका अचीवर सेक्शन है उसमें जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो आपके करंट क्लास के सिलेबस में से ही आएंगे। ठीक है, तो बेटा ये था आपका जो एग्जाम पैटर्न इन डिटेल। अब हमने ये देख लिया कि olympiad क्यों देना जरूरी है, क्या फायदे हैं, हमने एग्जाम पैटर्न को भी डिटेल में डिस्कस कर लिया। तो अब अगर हमने गोल सेट कर ही लिया है तो उस गोल को अचीव करने के लिए, अपने मिशन को सक्सेसफुल बनाने के लिए हमें चाहिए स्ट्रैटेजी। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं strategy to tackle the olympiad.
तो बच्चों पैटर्न तो आप लोगों ने देख ही लिया। अब हम लोग बात करते हैं स्ट्रैटेजी के बारे में कि किस तरीके से इस olympiad को, जिसका नाम एनएसओ है, national science olympiad, जो कि एसओएफ के द्वारा करवाया जाता है, उसको किस तरीके से हम लोग क्रैक कर सकते हैं। तो यार मैं यहां पर छह पॉइंट्स लेकर के आया हूं जो कि पास्ट ईयर बच्चे जो कि गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं उन्हीं के एक्सपीरियंसेस पर बेस्ड है। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट कहा जाता है कि भाई आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी पूरी होनी चाहिए, यानी आपने कॉन्सेप्ट को बिल्कुल जड़ से पकड़ना है, क्योंकि यहां पर science की अगर बात करें तो खासकर फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात करें तो यस, यहां पर घुमा करके क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो अगर घूमे फिरे क्वेश्चन आए और आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ, जो कि एनसीईआरटी बेस्ड कॉन्सेप्ट ही है, आपने सारा सिलेबस देख ही लिया, एनसीईआरटी बेस्ड सिलेबस ही है, अगर आपके कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं है तो आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। ठीक है ना। अब ये कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी करनी कहां से है? सबसे पहले तो भाई आपने एनसीईआरटी रीड करनी है, बेसिक बुक तो एनसीईआरटी ही है, बेसिक बुक तो एनसीईआरटी ही है। साथ ही साथ एमटीजी करके एक पब्लिशर, पब्लिशिंग हाउस है जिसकी बहुत सारी बुक्स, वर्क बुक्स वगैरह आपको अवेलेबल हो सकती है मार्केट के अंदर। तो यस, आपने एमटीजी अगर आप चाहते हैं तो आपने बाय कर लेनी है। अगर बच्चा कोई मुझसे पूछता है कि सर कौन सी बुक रिकमेंड करें, तो भाई एमटीजी आपको जरूर पढ़ना चाहिए। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की अच्छे लेवल पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है वो आपको science olympiad की साइट पर ही मिल जाएंगे। एसओएफ की साइट ही है और जो ओरिजिनल साइट है, उनकी ऑथेंटिक साइट है, वहां पर जाकर के आप वहां से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और एक बूस्ट दे सकते हैं। लेकिन ये सब बाद की बात है, सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, एनसीईआरटी से पढ़ना है। एनसीईआरटी पढ़ने के बाद एक बार आपको लगता है कि आपका कॉन्सेप्ट पक्का हो गया, एनसीईआरटी के क्वेश्चन आपके बन गए हैं, उसके बाद ही आपने जाकर के कुछ और बाय करना है, अपने घर वालों का पैसा लगाना है भाई, ठीक है। एक बार एनसीईआरटी पूरी होने के बाद ही आप अगर सोचते हैं कि मुझे olympiad की तैयारी करनी है तो भाई पीवाईक्यूज करिएगा। पीवाईक्यूज के साथ साथ आपको एमटीजी की बुक्स से भी रेफरिंग, रेफर करना है, उसकी वर्कबुक भी अवेलेबल है, रीजनिंग की भी, science की भी, डिफरेंट जितने भी आपके स्टेक होल्डर्स है सारे सब्जेक्ट्स की अवेलेबल है। तो आप जाकर के एमटीजी का एक बुक, सेट ऑफ बुक्स है वो आप बाय कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, ठीक है। इसी के साथ देखा यह गया है कि भाई अगर आप class 10th के स्टूडेंट हैं, यानी आप class 10th के लिए olympiad को टारगेट कर रहे हैं, तो फिजिक्स के अंदर न्यूमेरिकल भर भर के देखने में आएंगे, ठीक है ना। मतलब जितनी हायर क्लासेस में आप जाते हैं न्यूमेरिकल की परसेंटेज बढ़ती जाती है और थ्योरेटिकल क्वेश्चन जो है वो घटते जाते हैं। फिजिक्स की अगर मैं बात करूं तो केमिस्ट्री में भी एक आधा क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है न्यूमेरिकल हो, जो कि मोल कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हो या यहां वहां कहीं सॉल्यूशंस की बातें कर रखी हो, तो वहां कहीं आपको एक आधा न्यूमेरिकल देखने में आता है। लेकिन फिजिक्स के अंदर आपको मेजोरिटी न्यूमेरिकल देखने में आता है, तो आपने न्यूमेरिकल प्रैक्टिस बिल्कुल नहीं छोड़नी है। अगर आपको न्यूमेरिकल करने अच्छे लगते हैं बहुत अच्छी बात है, इजीली आप क्रैक कर सकते हैं एग्जाम को। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपकी न्यूमेरिकल प्रैक्टिस उतनी अच्छी नहीं है तो सबसे पहले एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस आपने करनी है, उसके बाद ही कहीं और जाना है। तो न्यूमेरिकल प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप पास्ट ईयर पेपर देखेंगे, पीवाईक्यूज देखेंगे, तो वहां पर आपको बहुत सारे न्यूमेरिकल देखने को मिलते हैं फिजिक्स के अंदर, ठीक है जी। साथ ही साथ हम लोग बात करते हैं भाई, एक सेक्शन है अचीवर सेक्शन, जिसकी अभी बात करी। अचीवर सेक्शन की वेटेज ऑब्वियसली नॉर्मल क्वेश्चन से ज्यादा है ना। जो सेक्शन 3 बनता है अचीवर सेक्शन, इसकी जो वेटेज है वो बाकी सारे क्वेश्चन से ज्यादा है। तो यस, आपको जितना भी समय लगता हो, 12 मिनट, 15 मिनट, 5 क्वेश्चन करने में या 3 क्वेश्चन करने में, रिस्पेक्टिवली आप किस क्लास में पढ़ रहे हैं, किस स्टेज पर दे रहे हैं अचीवर सेक्शन को, तो भाई वहां पर जाकर के आपने इस पर समय लगाना है, ठीक है। इस पर समय लगाइए, इस पर समय लगाना जरूरी है क्योंकि इसकी वेटेज ज्यादा है। बिना अचीवर सेक्शन को क्रैक किए कोई गोल्ड मेडलिस्ट नहीं बन सकता, कोई भी मेडलिस्ट नहीं बन सकता। अचीवर सेक्शन तो आपने पूरा करना ही है, तो इसके ऊपर समय लगाइएगा। लोग ये कर रहे हैं कि सबसे पहले जाकर के अचीवर सेक्शन को ही सॉल्व करते हैं, बाद में आते हैं जो नॉर्मल क्वेश्चंस होते हैं उनके ऊपर, और एंड में आते हैं लॉजिकल रीजनिंग पर। तो ये एक पैटर्न है जो कि एक ट्रेंड है जो कि फॉलो किया गया है बाय the medallists. तो भाई अचीवर सेक्शन तो आपने करना ही करना, चाहे 12 से 15 मिनट इसके अंदर लग जाए, लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। लेकिन ये क्वेश्चंस आपने क्रैक करने ही है। इसी के साथ मैं एक बात और कहता हूं कि कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है olympiad का, क्योंकि कोई नेगेटिव मार्किंग ही नहीं है, there is no negative marking. तो एक बहुत अच्छी बात है यार, आपको अपने आप में कॉन्फिडेंस देती है। आप चाहें तो गेस मार्क करके आ सकते हो, आप चाहो तो ऑप्शंस को एलिमिनेट करके बाद में तुक्का भी मार्क करके आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
तो नो नेगेटिव मार्किंग जो है ये एक प्लस पॉइंट रहने वाला है हर बच्चे के लिए, तो इसलिए कोई भी क्वेश्चन आपने छोड़ करके नहीं आना है, हर एक क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करना है। और last but not the least, आपने टाइम मैनेजमेंट करके चलना है भाई। इतना आसान नहीं होता है कि आप एक घंटे के अंदर पचास क्वेश्चन कर लें, ठीक है ना। हर बच्चे की बात नहीं, हर बच्चे के बस की बात नहीं है ये, लेकिन अगर आप सैंपल क्वेश्चंस को, प्रीवियस ईयर पेपर को एक टाइम बाउंड घड़ी बांध करके करते हैं कि भाई मुझे एक घंटे के अंदर ये पचास क्वेश्चन करने हैं, एक घंटे के अंदर इतने क्वेश्चन करने हैं, आपकी जो भी स्पीड शुरुआत में हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन धीरे धीरे जैसे कि आप प्रैक्टिस करते जाएंगे आप अपनी टाइम मैनेजमेंट स्किल को और एनहांस करते जाएंगे। तो बस इसी के साथ मैं आप लोगों से लेता हूं विदा। हम तीनों टीचर्स की तरफ से, कंप्लीट pw फैमिली की तरफ से आप सभी को science olympiad के लिए ऑल द वेरी बेस्ट। मिलेंगे अगली बार, तब तक के लिए take care, tata, bye bye.